जरा गौर से देखिए इस तस्वीर को जिसमें आपको सोनम कपूर हैरान परेशान नजर आ रही है करीना कपूर खान खुश नजर आ रही है शिखा तलसान या लुका छुपी करते दिख रही है वहीं पर स्वरा भासकर छुमके पहन रही है अरे भीया ही ये नया पोस्टर है वीरे दी वैडिंग फिल्म का नमशकार आदाब मैं हूँ अभिशेक स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल फिल्मी बीट पार करीना कपूर साल 2018 में एक बार फिर से परदे पर नजर आने को तयार है जी हाँ तैमूर के बर्द के बाद करीना का कमबैक और जिस फिल्म के साथ कमबैक उसके बारे में आप सब जानते ही है फिल्म का नाम वीरे दी वैडिंग जो इसका पहला पोस्टर ऑक्टोबर 2017 में र पोलासा कर दिया गया है कि आखिर ये फिल्म किस दिन रिलीज होने वाली है तो जनाः पहले इस फिल्म के रिलीज डेट को आगे बढ़ाया जा चुका है लेकिन अब इससे फाइनल कर दिया गया है जो कि है एक जून 2018 जी हाँ फर्स जून को ये फिल्म रिलीज होने वाली है, इसकी अनॉंसमेंट कर दी है, फिल्म की मेकर्स ने, सोनम कपूर ने, बालाजी पिक्चर्स ने और बाकी सब ही ने बेराल इस फिल्म का इंदजार फैंस बड़ी पेसबरी से कर रहे हैं, क्योंके इसमें एक तो सोनम कपूर है, दूसरी बात, करीना कपूर खान एक लंबे टाइम के बाद नजर आने वाली है, इसे फिल्म में पहले ये फिल्म 18 माई को रिलीज होनी थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट आ चुकी है, जो की है 1 जून 2018 वैसे इस पोस्टर में जहां सोनम कपूर एक तरफ हैरान परिशान नजर आ रही हैं, वहीं करीना काफि स्टाइलिश और एटिटूड में लग रही है वही पर शिखा तलसानिया और स्वरा भासकर, जो की इस फिल्म में करीना और सोनम का साथ निभाने वाली हैं, वो भी एक बेहधी अलग अंदाज में नजर आ रही हैं, लेकिन ठीक पहले पोस्टर की तरह इस पोस्टर में भी क्लियर है कि जनाब ये वेडिंग बेल्स बड इस फिल्म का डिरेक्शन है, शशांग खोश के हाथों में वहीं पर इसे मेहुल सूरी और निधी महरान लिखा है, इस फिल्म के निर्माता की बात की जाये तो जनाब इसे अनिल कपूर और एकता कपूर की कमपनी मिल कर प्रेड्यूस कर रहे हैं, इस फिल्म के पहले भी द टेलिव जुन के दुनिया से जुड़ी ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल फिल्मी बीट को